मित्र नमः संस्कृताय। हम वांतो ये प्रत्यय सूत्र पढ़ रहे हैं। उस सूत्र में हमने कल देखा था कि जो एचो यवायावह सूत्र से अय अव आय आव होता था, कल के पाठ में हमने देखा था। एचो यवायावह सूत्र से जो अय अव आय आव होता है, उस अय अव आय आव में दो प्रकार के हैं वो। दो अय और आय ये दो यांत हैं, अव और आव ये दोनों वांत हैं। ठीक है? वांतो ही प्रत्यय सूत्र ने कहा था कि अगर किसी भी शब्द के बाद यकार आदि प्रत्यय हो, किसी भी प्रातिपदिक, किसी भी प्रकृति के बाद यकार आदि प्रत्यय हो तो वांत आदेश होता है। वांत आदेश यानी अव और आव होता है। वो हमने कल गव्यम और नाव्यम ये दो उदाहरण जाना था। यकार आदि प्रत्यय यत प्रत्यय था तब उनका उदाहरण देख लिया। पर उसी सूत्र में एक और वार्तिक भी है, अध्व परिमाणे च। जो वह सूत्र काम करता है वही काम ये भी करता है, वांत आदेश करता है। ठीक है? अध्व परिमाणे च क्या कहता है? अध्व मतलब होता है मार्ग। यहां देख लीजिए, अध्व यानी क्या होता है? मार्ग।
मार्ग।
परिमाण यानी नाप। अगर मार्ग का नापवाची कोई शब्द हो, ऐसा कोई शब्द हो जिसमें किसी मार्ग का नाप बताया जा रहा हो, तो भी ओ और औ के स्थान पर अव और आव हो जाता है, वांत होता है।
वाह।
ठीक है? अगर मार्गवाची, मार्ग का नाप सूचक कोई शब्द बनाना है तो भी ओ के तुरंत बाद स्वर नहीं है, फिर भी ओ को क्या हो जाएगा?
आओ।
अव हो जाएगा। पर ओ के तुरंत बाद क्या होना चाहिए? य होना चाहिए। ये प्रत्यय में यह कहा गया था ना, यहाँ यह नहीं है, ये प्रत्यय नहीं है।
जी।
अब आप प्रश्न ऐसा, स्थिति ऐसी है, गो है और उसके बाद युति है। वैसे इन दोनों शब्दों का अर्थ क्या आप जानेंगे? गो शब्द का अर्थ गाय और युति शब्द का अर्थ मिश्रण।
गाय का मिश्रण।
अब इस शब्द का अर्थ गाय का मिश्रण ऐसा आप समझेंगे, पर गो और युतो छंदस्य उपसंख्यानम एक ऐसा वार्तिक है, वो भी यहाँ का विषय नहीं है, वो जब विषय आएगा तो विस्तार से बताया जाएगा। यहाँ विषय ये है कि अगर दो शब्द मिलाकर यहाँ आप एच ओ यवायावह नहीं लगा पाएंगे, ओ के स्थान पर अब करने के लिए एच ओ यवायावह जो सूत्र आप जानते हैं वह सूत्र नहीं लगेगा। क्यों नहीं लगेगा? क्योंकि एच ओ यवायावह सूत्र कहता है एच के तुरंत बाद कोई स्वर वर्ण होना चाहिए। यहाँ तुरंत बाद कोई स्वर वर्ण नहीं है, अपितु यह है। और वांतो ये प्रत्यय भी यहाँ नहीं लगा पाएंगे, क्योंकि वांतो ये प्रत्यय क्या कहता है, ओ और औ के स्थान पर अव और आव तो होता है, पर उसके तुरंत बाद यह होना चाहिए, ये भी सही है, यहाँ है, पर वह यह प्रत्यय वाला होना चाहिए।
या कह, या से शुरू होने वाला कोई प्रत्यय हो तभी ऐसा नियम लगता है।
या से शुरू होने वाला जो प्रत्यय हो ऐसा
ठीक है? तो इसलिए अध्व परिमाणे च एक ऐसा वार्तिक बनाना पड़ा। अध्व यानी मार्ग, परिमाण यानी नाप। मार्ग का नापवाची कोई शब्द बनाना है तो भी वो अव के स्थान पर अव अव आदेश हो जाता है। केवल एक ही उदाहरण यह है, केवल यही मात्र एक उदाहरण है।
जी।
मार्ग का नापवाची, जैसे मार्ग के रास्ते का नाप क्या कहते हैं, आजकल के भाषा में मील, किलोमीटर और कोस ये सब चलता है, पहले के समय में भी और चलता था, और भी अलग-अलग प्रकार के नाप।
जी।
धनुष से नाप लेते थे, एक धनुष का बराबर नाप, एक हजार धनुष का नाप होता था ना, तो उसको एक हजार धनुष के नाप को एक कोस कहते थे।
वाह।
आज वही एक किलोमीटर हो गया।
किलोमीटर हो गया है।
धनुष इतना बड़ा
हाँ, ए वो धनुष का आकार एकदम निश्चित होता था पहले समय, वो वर्णित होगा शास्त्र में।
एक हज़ार मीटर यानी एक एक मीटर के लगभग।
तो धनुष एक हजार धनुष के बराबर नाप होने पर वह एक क्रोस हो जाता था, क्रोस, कोस
कोस यानी तीन मीटर के लगभग एक धनुष होती थी सोच लीजिए।
धनुष होता था। हम्म, तो वह एक क्रोस होता है और दो हजार हैं, दो कोस को मिलाकर एक गव्यूति कहलाता है। दो कोस, दो कोस मिलाएँगे तो वो क्या कहलाएगा?
एक गब्बी
एक गव्यूति कहलाएगा। एक गव्यूति में कितना किलोमीटर होगा? यानी छह किलोमीटर होगा आजकल की भाषा में।
छः किलोमीटर।
तो यह क्या है, एक मार्ग का परिमाण है कि नहीं?
है है।
गो युति का जब जोड़ेंगे, भले ही गो का अर्थ गाय है, युति का अर्थ मिश्रण है, दोनों का मिला के गाय का मिश्रण हो जाता है अर्थ, पर कभी-कभी दो शब्दों को मिलाने पर दोनों का अर्थ एकदम अलग ही अर्थ आने लगता है।
जी।
जैसे आप एक उदाहरण देखे होंगे, देवानाम प्रिय, देवानाम मतलब देवताओं का, प्रिय मतलब प्रिय, लेकिन देवानाम प्रिय शब्द मिला देंगे तो उसका अर्थ हो जाता मूर्ख। देवानाम प्रिय ये किसको कहते हैं? मूर्ख को कहते हैं। तो ऐसे कभी-कभी शब्द जुड़ जाते हैं पर उनका अर्थ अलग ही कुछ हो जाता है। ऐसे भी बहुत उदाहरण अपने साहित्य में भरे पड़े हैं। तो यह क्या है? अध्व परिमाणे च वार्तिक कहेगा, मार्ग का परिमाणवाची कोई शब्द बनाना है तो भी ओ अव के स्थान पर अव आव होता है। जो ये वांतो ये प्रत्यय सूत्र करता वही काम करेगा, पर ये प्रत्यय वाला शर्त नहीं लगेगा कि यकार आदि प्रत्यय ही होना चाहिए, ऐसा नहीं है। तो यहाँ तुरंत बाद में यह है और ओ के स्थान पे क्या कर देगा? अध्व परिमाणे च वार्तिक अव कर देगा। गो में जो ओ है वो ओ हट गया, उसके स्थान पे क्या आ गया? अव। ओ के स्थान पे अव आ गया और युति, ये युति नहीं युति ही रखिए, जोड़ लीजिए, ऐसा आ जाएगा गव्यूति ही। गव्यूति ही मतलब होता है दो कोष, दो कोष।
कोस।
ओह
कहा जाता है कि पूतना का शरीर 18 किलोमीटर का था।
अरे बाप रे।
जब पूतना भगवान श्री कृष्ण को लेकर उड़ी
श्री कृष्ण को अच्छा।
हाँ और प्राण रो क्या कहते हैं, प्राण ही समम रोष समन्वितो पिबत, ऐसा भागवत में प्रसंग मिलता है। तो जब उसके प्राण के समान, प्राण के साथ भगवान श्री कृष्ण ने उसका दूध पिया मतलब जहर तो पिया ही, पर उसके प्राण को भी पी लिए तो वह सा मुंच मुंचालमिति प्रभाषिणी, वह मुंच मुंच चिल्लाती चिल्लाती जब अपने शरीर को बढ़ा के गिरती है ना तो पतमानत्तु तद्देह त्रिगव्यूत्यंतर द्रुमान चूर्णयामास राजेंद्र, ऐसा कहा गया। त्रिगव्यूति, तीन गव्यूति, तीन गव्यूति क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले जितने भी वृक्ष थे सभी वृक्षों को उसके शरीर ने चूर्ण कर दिया।
बाप रे।
इतना भारा चूर्ण शरीर था। ऐसा भागवत में मिलता है, यही शब्द प्रयोग है, त्रिगव्यूत्यंतर द्रुमान गव्यूति। एक गव्यूति नहीं, तीन गव्यूति, और एक गव्यूति मतलब होता है दो कोस, तो तीन गव्यूति यानी छह कोस, छह कोस लंबा उसका उसका शरीर था, ऐसा वर्णन मिलता है।
छह कोस छह तिरिक अट्ठारह किलोमीटर।
तो ये गव्यूति हुआ, ये हुआ अध्वपरिमाणे च वार्तिक। अध्वपरिमाणे च सूत्र वा, वार्तिक क्या कहता है कि अगर मार्ग का परिमाणवाची शब्द कोई निर्माण निर्माण करना है तो भी ओ औ के स्थान पे अब अव आदेश हो जाया करता है। यहाँ आपको एचो वह नियम के अनुसार तुरंत बाद में स्वरवर्ण की अपेक्षा है, ऐसा नहीं है। वांतो ये प्रत्यय के अनुसार यकारादि प्रत्यय ही होना चाहिए, ऐसा भी अपेक्षा नहीं है। कैसी भी स्थिति हो बन जाएगा। यह हुआ अध्वपरिमाणे च वार्तिक। इस पाठ में, आज के इस पाठ में इतना ही। इसके बाद का जो है पाठ अदेंग गुण इत्यादि वो हम अगले पाठ में देखेंगे। अस्तु, नमः संस्कृताय।
नमः संस्कृताय।